हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे चैनल पे। तो आज की एकदम ख़ास रेसिपी है आप सभी के लिए ताज़े नारियल से नारियल के लड्डू। तो एकदम आसान तरीके से हम नारियल के लड्डू कैसे बना सकते हैं वो हम आपके साथ शेयर करेंगे, क्योंकि आप देख ही सकते हैं कि पूजा पाठ वगैरह में काफ़ी सारे नारियल जमा हो जाते हैं, तो हम उसका यूज़ कैसे करें, तो उसी से हम बनाएंगे आज नारियल के लड्डू। तो आपको वीडियो अच्छा लगे तो please like share and subscribe कर दीजिएगा। तो ये देखिए, हमने जो दूध नारियल होते हैं उसे फोड़ कर इस तरीके से निकाल लिया है। तो ये एकदम ताज़े नारियल हैं, हमने तुरंत ही इसे फोड़ कर इसको अलग किया है। तो आ, इसके जो ऊपर के जो छिलके रहते हैं ये ब्राउन कलर के, इसे हमें चाकू की सहायता से आपको निकाल लेना है, क्योंकि इससे क्या होगा कि आपके एकदम सफ़ेद लड्डू बनेंगे। इस तरीके से हम छिलका निकाल लेते हैं। तो आप देख सकते हो कि हमने छिलका निकाल लिया है और इसको छोटे पीस में आपको तोड़ लेना है। जितना छोटे हो सके आप काट सकते हैं। और इसको हमने साफ पानी से पहले एक पानी धो के निकाल लिया है, क्योंकि हमें इसे मिक्सी में पीसना है एकदम चिकना। तो ये देखिए, मिक्सर जार में हमने डाल दिया है इसे पीसने के लिए। तो आप थोड़ा-थोड़ा करके पीसिएगा, नहीं तो फिर क्या होता है कि वो ज़्यादा करोगे तो फिर वो थोड़े छोटे-छोटे दाने रह जाएंगे। तो हम एकदम चिकना इसको पीस लेंगे। तो आप देख सकते हो कि हमने एकदम चिकना इसका पेस्ट बनाया है। या तो आप कद्दूकस कर सकते हैं या तो फिर आप मिक्सी की सहायता से एकदम चिकना इसको पीस लेंगे। तो हमने इसको पीस लिया है पूरा। ये कम से कम तीन नारियल का था। आप चाहें तो क्वांटिटी अपने हिसाब से कर सकते हैं, आप एक नारियल का भी बना सकते हैं। ये तीन नारियल का बूरा है। वैसे तो मार्केट में बूरा मिलता है रेडीमेड। तो ये देखिए, मैं मेरे पास मेज़रमेंट है। यदि मेज़रमेंट आपके पास नहीं है तो कोई बात नहीं, आप कटोरी का यूज़ कर सकते हैं। तो ये मान के चलिए तीन कटोरी हम नारियल का बूरा ले रहे हैं। ये देखिए, भर के लिया है हमने। और एक पैन में मैंने एक टेबल स्पून घी ले लिया था, जिसको गरम करके अब मैं इसे, इस नारियल के बूरे को हम डाल देंगे। तीन कटोरी हम लेंगे और इसको अच्छे से हम भूनेंगे। ये देखिए, सारा बूरा हमने ले लिया है कढ़ाई में और इसे भूनते रहेंगे। आपको चम्मच चलाते रहना है, नहीं तो फिर वो चिपकेगा तो नारियल का जो ओरिजिनल टेस्ट होता है वो आपको नहीं आ, आ पाएगा, थोड़ा सा जला हुआ टेस्ट आएगा। तो आप चम्मच चलाते रहिएगा और फ्लेम स्लो रखिएगा। अभी मैं इसमें ये जो कप से हमने लिया था बूरा, उसमें आधा कटोरी हम दूध ले रहे हैं। दूध डालने के बाद इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे।
इसके हाँ बाद हम उसी मेज़रमेंट से आधा कटोरी मलाई ले रहे हैं हम, फ्रेश मलाई। यदि आप चाहें तो मार्केट से भी मलाई ले सकते हैं पैकेट वाला, लेकिन मैंने फ्रेश दूध का मलाई लिया हुआ है। तो आधा कटोरी लेके इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। इससे आपका जो लड्डू है वो बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगा मलाई से। यदि आप मलाई नहीं डालना चाहते हैं तो आप स्किप भी कर सकते हैं। इसकी जगह आप कंडेंस मिल्क भी डाल सकते हैं जो मार्केट में मिलता है, उसे भी आप डाल सकते हैं, या तो फिर आप उसकी जगह दो कटोरी दूध ही डाल सकते हैं। इसके बाद हम उसी मेज़रमेंट से एक कटोरी शक्कर को ले रहे हैं। शक्कर आप थोड़ा कम ज़्यादा अपने टेस्ट के हिसाब से कर सकते हैं, ज़्यादा भी नहीं ले लेंगे, नहीं तो फिर उससे क्या होगा कि वो थोड़ा सा लड्डू गीला हो जाएगा। तो शुगर क्योंकि ऑलरेडी जो आ, कच्चा नारियल जो अपन दूध नारियल बोलते हैं वो अपने आप में ही मीठा होता है, तो शक्कर हम इतना ही डालेंगे, आप थोड़ा कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो देखिए इस तरीके से और अच्छे तरीके से मिक्स करते जाएंगे ताकि नीचे से चिपके ना। तो देखो थोड़ा सा गाढ़ा भी हो चुका है वो, मतलब जो भी जो शुगर का पानी है, शुगर का पानी भी निकलता है जब अपन डालते हैं, उसमें मिक्स करते हैं, तो वो भी धीरे धीरे सूखने लगा है इसका। कम से कम दो से तीन मिनट तक इसको पका लेंगे हम। तो ये देखिए दो से तीन मिनट के बाद तो धीरे धीरे देखिए आप ये गाढ़ा भी होने लग जाएगा, इसका पानी भी सूख जाएगा और ये मतलब वन साइड ये थोड़ा जमा होने लग जाएगा। मतलब आप समझ जाइएगा कि ये अब बनाने के लिए तैयार होने वाला है। तो इस तरीके से ये थोड़ा थोड़ा पैन छोड़ने लगेगा। ये देखिए मतलब वन साइड जमा हो रहा है। थोड़ा सा इसका जो बैटर होता है वो थोड़ा सॉफ्ट ही होता है, क्योंकि जो हम कच्चा नारियल का जो बनाते हैं वो थोड़ा सा अपने आप में ही सॉफ्ट होता है। तो इसका जो बनाएंगे हम बैटर तो ये इस तरीके से सॉफ्ट बनेगा। ये ऑलमोस्ट थोड़ा रेडी हो जाएगा। तो इसमें देखिए मैं थोड़ा सा milk powder डाल रहे हैं। milk powder डालने से आपका जो मावा है, हम इसमें मावा नहीं डाल रहे हैं, आप मावा भी डाल सकते हैं इसमें। तो ये जो दूध पाउडर है ये आपके मावा की कमी पूरी कर देगा। तो इससे आपका जो टेस्ट है एकदम मलाई बर्फ़ी जैसे इसका टेस्ट आएगा, एकदम मार्केट के जैसे में। तो आप milk powder इसमें ऐड कर सकते हैं फ्लेवर के लिए, इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा आपका। या तो आप मावा डाल दीजिए। तो आप देखिए मेरा एकदम बैटर जो है तैयार हो चुका है लड्डू का। ये बूरा रखा है हमने और ये गार्निशिंग के लिए ड्राई फ्रूट्स काट के रखा हुआ है। तो ये इस तरीके से लड्डू का बैटर तैयार हो गया है। तो अब हम लड्डू बना लेते हैं।
तो ये देखिए लड्डू हम जब बना रहे हैं आपको ऐसे हथेलियों की सहायता से, तो इसका जो किनारा होगा वो आपका एकदम गोल हो जाएगा। तो लड्डू कितने अच्छे तरीके से बन रहा है। और ये बूरा हमने थोड़ा सा इसके ऊपर लगा दो तो लुक भी बहुत अच्छा आता है, देखने में लड्डू अच्छा दिखाई देता है। तो इस तरीके से हमने बूरा कोटिंग के लिए रखा हुआ है। तो ये देखिए इस तरीके से आप कर देंगे तो वो बूरा अंदर चिपक जाएगा। तो देखिए लड्डू एकदम तैयार हो चुका है, एकदम परफेक्ट लड्डू बना हुआ है। आप देख सकते हैं कि सारे लड्डू हमने बना दिए थे और सर्व किया है। कितने सुंदर दिखाई दे रहे हैं एकदम वाइट कलर के, और खाने में तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है, मार्केट के जैसे, हलवाई के जैसे। तो आप इसी मेज़रमेंट के हिसाब से ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आप अपने नारियल का यूज़ कर सकते हैं। आपको ये रेसिपी कैसी लगी तो प्लीज़ कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। Thank you.